Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में आप, आपको ना एक न्यू प्लेलिस्ट हम आपको प्रोवाइड कराने जा रहे हैं। जो बच्चे CTET को लेकर पेपर टू की जो तैयारी कर रहे हैं, जो मैथ के लिए हम आपको अब ये जो है प्रैक्टिस सेट, मान लीजिए आपको डेली आपको ना फाइव से सिक्स क्वेश्चंस टॉपिक्स वाइज आपको देखने को मिलेंगे। वो क्वेश्चन जो लगातार आपसे ना एग्जाम में CTET पेपर टू में आपसे पूछे जा रहे हैं। तो आज का जो टॉपिक हमने लिया है प्यारे बच्चों, वो लिया है हमने डेसिमल। डेसिमल से किस तरीके से CTET पेपर टू में आपसे लगातार कंटिन्यू कैसे पेपर पूछे गए हैं। जो इजी से क्वेश्चन थे डेसिमल्स के वो मैंने रहने ही दिए हैं, और बाकी जो डिफरेंट क्वेश्चन है वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। फाइव से सिक्स क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो चलिए बने रहिए हमारे साथ। डेली ही आपको चैप्टर वाइज ऐसे ही टॉपिक वाइज आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। देखो मोस्ट इंपोर्टेंट बात क्या है, देखो क्वेश्चन तो हमें आते ही आते हैं ना, बस हमें करना है रिवीजन। रिवीजन करेंगे तो कुछ चीज़ें हमें नई सीखने को भी मिलेंगी, और जिस पे हमारी कमांड नहीं है वो चीज़ें हम सीखते चलेंगे, ठीक है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन, मैंने क्या कर रखा है प्यारे बच्चों, सारे क्वेश्चंस को ना ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर रखा है। मैं आपको बस एक्सप्लेन करता हुआ चलूँगा तो आप समझते हुए चलिएगा, ठीक है ना। वो सारे क्वेश्चन तो लगातार आपसे ना हर बार CTET में पूछे जाते हैं, एक दो डिजिट आगे पीछे कर दी जाती है, कॉन्सेप्ट आपका ना यही रहता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन की तरफ हम बढ़ते हैं। Question number one, zero point zero zero four one two seven eight equals to आपका है के इंटू टेन की पावर एन। तो आपको के प्लस एन का वैल्यू बताना है। तो मैंने ज़्यादा लैंग्वेज नहीं लिखी है, बस मैं आपको बोलता हुआ चलूँगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन में बोला गया था ये जो वैल्यू है ना वो आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म है, यानी कि मानक रूप में व्यक्त की गई है इस वैल्यू को, जो आपका zero point zero zero one two seven eight दे रखा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो आपको वैल्यू दे रखी है ना zero point zero zero one two seven को पहले से हम चेंज करेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म में। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या कहता है, जो डेसिमल है ना हमारा वो सिर्फ आगे से एक नंबर बाद ही आना चाहिए, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया, ये जो डेसिमल था वो मैंने वन के पीछे ले जाके लगा दिया, ठीक है ना। एक दो तीन चार और पाँच, डेसिमल को हम कितने प्लेस पीछे लेकर गए, फाइव प्लेस, तो टेन का पावर उतना ही नेगेटिव में आपका आ जाता है, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया, पहले इस नंबर को मैंने चेंज कर लिया स्टैंडर्ड फॉर्म में। स्टैंडर्ड फॉर्म में हमने चेंज किया तो हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा one point two seven eight into ten का पावर माइनस फाइव। अब ये इक्वल किसके दे रखा है, के इंटू टेन की पावर एन के। जो टेन का वैल्यू आएगा वो हमारा एन का हो जाएगा, क्योंकि बेस तो आपका टेन का सेम हो चुका, पावर यहाँ एन है तो एन का वैल्यू माइनस फाइव हो गया, के का वैल्यू आपका one point two seven eight हो गया। क्वेश्चन में आपसे के प्लस एन का वैल्यू प्यारे बच्चों आपसे पूछा गया, तो सिंपली अब इनको ऐड करेंगे और एन जो हमारा माइनस आ गया तो साइन भी चेंज हो जाएगा, जब हम माइनस करेंगे तो we will get minus Three point seven two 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 आपका करेक्ट आपका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। तो आप वीडियो को पॉज कर करके ना आप खुद भी सॉल्व करके इनको देख सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर टू। तो आपको ये वैल्यू दे रखी है और आपसे बोला गया था change into the standard form, यानी कि मानक रूप में व्यक्त कीजिए। देखो सिंपल से जो डेसिमल वाले क्वेश्चंस आते हैं वो तो सारे बच्चे कर लेंगे ना। मैंने ऐसे क्वेश्चन पिक किए हैं पी वाई क्यू से जो थोड़े से लिटिलली हमें समझने में थोड़ी इनको प्रॉब्लम होती है, जिन्हें आता है वेल एंड गुड वो अपनी प्रैक्टिस कर लीजिए, जिन्हें नहीं आता है तो वो देखते हुए चलिएगा, ठीक है ना। तो ना क्वेश्चन में दे रखा है one point two into ten की power three upon two point four into ten का पावर फोर, तो ये मैंने यहाँ लिख लिया, ठीक है ना। अब देखो सिंपल सेम प्लेस पर डेसिमल होते हैं वो कैंसिल आउट हो जाते हैं, तो ट्वेल्व से टू, टू टाइम कट हो गया, ट्वेल्व टू से ट्वेंटी फोर। अब जब टेन का पावर नीचे मेरा माइनस फोर था ना, इसको लेके गया मैं न्यूमरेटर में, यानी कि ऊपर लेके गया अंश में, तो जो वैल्यू डिनोमिनेटर में होती है ना माइनस में, तो ऊपर ले जाने पर ना उसका साइन चेंज हो जाता है, तो प्लस की हो जाती है वो। तो पहले से ही हमारे यहाँ पे टेन का पावर थ्री था वो ऐसे रहने दिया, इंटू टेन का पावर फोर, तो ये मिलके टेन का पावर सेवन हो जाएंगे क्योंकि बेस सेम है, पावर ऐड हो जाती है। अब यहाँ हमारा रह गया वन बाई टू, ऑप्शन में वन बाई टू कहीं भी देखने को आपको नहीं मिलेगा, तो वन बाई टू का हमें टू से डिवाइड कर देना, यानी कि हाफ होता है हमारा zero point five, zero point five into ten की पावर सेवन, यानी कि जो ऑप्शन है हमारा ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे एकदम सही हो जाएगा। मोस्टली आपसे स्टैंडर्ड फॉर्म से क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलते हैं क्योंकि पेपर टू है, फर्स्ट पेपर में इतना कुछ देखने को आपको नहीं मिलता है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो ये रहा आपका question number third. Question number third में आपसे बोला गया है माइनस वन पॉइंट वन का power five into one point two one की power minus two equals to कितना आएगा। देख लीजिए मैंने सामने इनकी ईयर्स लिख रखी हैं, सेम ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे लगातार एग्जाम में पूछे गए हैं, डिजिटें उधर उधर हो गई हैं। मोस्टली ये जो मैंने क्वेश्चन लिखे हैं ना वो 2022, 21 और 19 के अप्रॉक्स में लिखे लिखे हैं, और बाकी मैंने देखे थे पेपर में जो सेम थे ना उनके आगे मैंने यहाँ पे आपकी ना वो ईयर्स डाल रखी है। तो देख लीजिए आप इन्हीं को लेके अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये जो वीडियो मैं प्रोवाइड कराऊंगा ना, लगातार आपको 10 से 12 वीडियोस प्रोवाइड कराएंगे जिसमें 12 टॉपिक ना आपके वहाँ पे आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए 1.1 का पावर 5 था तो मैंने इसको 5 टाइम यहाँ पे ओपन कर दिया, minus one point one, minus one point one, minus one point one, minus one point one, ठीक है ना। अब आपको यहाँ दे रखा था 1.21 का पावर माइनस टू है, इसको हम नीचे लेके जाएंगे डिनोमिनेटर में तो पावर हो गया प्लस का, और इसको मैंने दो बार इसको नीचे ओपन करके लिख दिया। जो 121 होता है वो 11 का स्क्वायर होता है, इतना हम सभी लोगों को पता है और आना भी चाहिए, ठीक है ना। तो 11 से ये 11 टाइम कट हो गया, 11 से ये भी 11 टाइम कट हो गया, बाकी दोनों 11 से दोनों 11 मैंने यहाँ से निकाल दिए, ये भी कट कर दिया, ठीक है ना। अब जो रिमेनिंग रह गया वो हमारा माइनस वन पॉइंट वन रह गया। सो सिंपल सी कैलकुलेशन, तो जो ऑप्शन है ना हमारा ऑप्शन ए यहाँ पे ना प्यारे बच्चों एकदम सही हो जाएगा, ऑप्शन ए यानी कि माइनस का 1.1। देख लीजिए किस तरीके का आपका CTET पेपर 2 में जो नए बच्चे देने जा रहे हैं किस तरीके से क्वेश्चंस का लेवल रहता है। जो बच्चे बाउंड्री लाइन पे आके रह जाते हैं, प्लीज़ थोड़ी बहुत आप मेहनत करिएगा, आप आसानी से अपना पेपर क्रॉस कर जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 4, बोला गया ten point zero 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 seven into zero point zero zero three equals to किसके होगा। CTET 2022 का ये क्वेश्चन है। लगातार ऐसे ही क्वेश्चन आपसे 16, 14, 21 में आपसे ना पूछे गए, ठीक है ना। तो देखिए क्या करेंगे, तो मैंने यहाँ लिख रखा है, तो जिसमें ओनली सिंगल डिजिट थी, जिसमें ओनली 3 है, तो उसी 3 से मैंने क्या किया, पहले इस नंबर में मल्टीप्लाई कर दिया। 3 का मल्टीप्लाई थ्री सेवन है ट्वेंटी वन, दो प्लेस यहाँ से कवर हो चुके, 0 और सेवन ट्वेंटी वन आ जाएगा। बाकी बचे हुए 1 2 3 और ये 4 0 मैंने यहाँ लिख दिए। अब 3 का मल्टीप्लाई 1 में करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री हो गया, ठीक है ना। अब हमें डेसिमल पुट करना है। डेसिमल जब हम पुट करेंगे तो वैल्यू पता क्या बनती है, वैल्यू आपकी बनती, मल्टीप्लाई करते तो आपकी बनती 3 0 0 0 0 2 1, ये बनता आपका वैल्यू, ठीक है ना। अब इसमें डेसिमल काउंट करेंगे, 1 2 3, 3 नंबर बाद यहाँ हो गया 1 2 3 4 5, यानी कि 8 नंबर बाद ना आपका डेसिमल आएगा। तो ये जो 0 है ना उस वजह से आ रहा है। देखो 1 2 3 4 5 6 7 और एक 8 नंबर नहीं होता उसके लिए 0 लगा देते हैं तो पॉइंट, तो वही मैंने लिखा रखा है zero point three zero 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 two one, यानी कि जो ऑप्शन है हमारे यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। देखिए इजी भी बिल्कुल पूछ लेता है कभी कभार, थोड़ी सी लिटरली टफ भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में देखने को मिलती है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 5 प्यारे बच्चों। क्वेश्चन में बोला गया three point one zero one minus two point eleven minus K equal to two point sixty five minus zero point two five six. Okay, तो आपसे 1 माइनस के का वैल्यू आपसे पूछा गया। क्वेश्चन CTET 2022 का है और 23 में जो अभी रिसेंटली आपके जो एग्जाम हुए थे वहां भी क्वेश्चन आपको ऐसा देखने को मिला था। साथ साथ आपसे 14 और 20 और 16 में भी आपसे ये क्वेश्चन आपसे ऐसे ही क्वेश्चन आपसे डिजिट बदल कर पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो देखिए किस तरीके से करेंगे, मैंने पहले क्वेश्चन यहाँ लिख रखा है। तो सबसे पहले हमने सॉल्व किया इन दोनों पार्ट को, मैंने क्या किया माइनस कर दिया। माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा zero point nine nine one minus का के इक्वल्स टू, फिर मैंने क्या किया इन दोनों को भी यहाँ पे माइनस कर लिया तो मुझे मिलेगा two point three nine four. Okay, फिर मुझे अब के का वैल्यू चाहिए ना, तो के को ले गया मैं राइट हैंड पर और इसको ले आया मैं लेफ्ट हैंड पर, तो के इक्वल्स टू आपका आएगा zero point nine nine one minus two point three four. जब आप माइनस करेंगे तो 2 माइनस का बढ़ा है तो माइनस का 1.403 आएगा, ठीक है। तो के का वैल्यू हमारा माइनस one point four zero three आ गया। हमसे पूछा गया 1 माइनस के का वैल्यू आप बता दीजिए, 1 के प्लेस पे 1 माइनस लिख दिया, जो के का वैल्यू है वैसे ही हमारा माइनस निकल के आया तो माइनस माइनस प्लस हो गया। जब आप इनको ऐड करोगे प्यारे बच्चों you will get 2.403, यानी कि जो ऑप्शन है वो ऑप्शन आपका यहाँ पे डी सही हो जाएगा। देख लीजिए ऐसे ही क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बनेंगे डेसिमल्स को लेकर। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ।
तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, CTET 2022 का ये क्वेश्चन है। लगातार स्टैंडर्ड फॉर्म से आपके क्वेश्चन देखने को आपको मिलते हैं। ओके, और भी एग्जाम में पूछा गया, वो मैंने यहाँ पे ईयर्स डाली नहीं है, तो डायरेक्ट देखिए पी का वैल्यू पूछा गया आपसे, पी दे रखा है twelve point thirty four multiply ten का power ten minus five point six seven into ten का पावर नाइन। अब देखो सॉल्व करेंगे करने के ना क्वेश्चंस को कई सारे तरीके होते हैं, तो मैंने यहाँ पे देखो ये, ये यूज़ किया हुआ है, मैंने पावर को ना सेम कर लिया। मैंने क्या किया, टेन से इस वाले इक्वेशन में मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, जिससे क्या हुआ टेन की पावर नाइन थी ना वो टेन हो जाएगी, टेन की पावर टेन, और टेन का जब हम डिवाइड करेंगे डेसिमल एक प्लेस आगे आ जाएगा, यानी कि zero point five six seven into ten का पावर टेन हो जाएगा। ये वाला माइनस वाला पार्ट यहाँ तक सेम चल रहा है, टेन की पावर टेन आपका यहाँ पे कॉमन आ गया, ठीक है ना। अब ट्वेल्व पॉइंट थर्टी फोर में से जीरो पॉइंट फाइव सिक्स सेवन को हम माइनस करेंगे, तो माइनस करेंगे तो we will get eleven point seven seven three into ten का पावर टेन आएगा, ठीक है ना। और इलेवन पॉइंट तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो, तो ये अब टेन की पावर टेन नहीं चलेगी, ठीक है ना। तो टेन की पावर टेन वाले दोनों ही ऑप्शन यहाँ से हमारे रॉन्ग हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ वन पॉइंट वन आ रहा है और हमारा टेन की पावर टेन को लेके हमारा इलेवन आ रहा है। तो इस क्वेश्चन को अब पावर इलेवन में चेंज किया जाएगा, ठीक है। जब इलेवन में चेंज करेंगे तो सेम जो अभी मैंने यहाँ कैलकुलेशन करी थी, नाइन को टेन बनाया था, अब टेन से इलेवन बनाएंगे, टेन का डिवाइड ऊपर और मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई और डिवाइड, ठीक है। तो टेन का पावर टेन इलेवन हो जाएगा और ये जो डेसिमल है एक प्लेस आगे चला जाएगा, इलेवन से one point one one seven seven three into ten की पावर इलेवन आपका ये हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका प्यारे बच्चों वो आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। One point sorry one point one seven three option देखिए कौन सा सही है, ऑप्शन ए इसका प्यारे बच्चों एकदम करेक्ट है, वन पॉइंट वन सेवन थ्री, माफ़ कीजिएगा, ऑप्शन ए इसका ठीक है। तो उम्मीद मैं आपसे करता हूँ ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। इसका दूसरा आपका मेथड ये भी हो सकता है, आप यहाँ से टेन का पावर नाइन कॉमन ले लीजिए, टेन का आप मल्टीप्लाई कर दो, वन पॉइंट टू बनता है, तो भी कुछ इस तरीके से क्वेश्चंस को निकाला जा सकता है, ठीक है ना। आप इस क्वेश्चन को वहां से भी कर सकते हो। तो ये था आज का हमारा टॉपिक CTET पेपर टू को लेके डेसिमल के किस तरीके से आपसे क्वेश्चन बनते हैं, इसी के सराउंडिंग आप अपनी तैयारी को कर सकते हो। आप समझ चुके होंगे जो ये लेवल है एग्जाम का किस तरीके से आपका रहता है। तो सबसे पहले आप एक काम करिएगा, चैनल का बेल आइकन आप ऑन कर दीजिए, जिससे जो आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन होगा ना प्यारे बच्चों, वो आपके पास ना सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए लगातार ऐसी ही कंटिन्यू वीडियो हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, take care and wait for the next video.